सलमान के कहने पर जानवी कपूर ने किया चिकनी चमिली सौंग का जवदस डांस सुनाए बच्पन के किस्से जानवी कपूर इन दिनों अपनी अपकमिंग फिल्म मिली को लेकर काफी सुर्प्यों में है ये फिल्म 4 नमबर को रिलीज भी कर दी गई है जानवी कपूर अपनी फिल्म का प्रमोशन करने बिग बस के सेट पर देखने को मिली थी बिग बस के घर में यहां जानवी कंटेस्टन के साथ काफी मजाक मस्ती करती दिखी वहीं सल्मान के साथ भी वो काफी हस्ती खेलती देखने को मिली इस दोरान सल्मान के कहने पर जानवी कपूर और सनी कोशल ने कंटेस्टन अर्चना और MC स्टेंड की आवास पर मिमिक्री भी की और ये काफी फणी था इसी दोरान सलमान ने जानवी कपूर को लेकर एक किस्सा भी सुनाया यहां तक कि सलमान के कहने पर यहां जानवी कपूर ने चिकनी चमिली सौंग पर जबदस बैली डांस भी किया यहां सलमान ने जानवी कपूर को लेकर बच्पन का किस्सा सुनते हुए कहा की जब मैं अपनी Wanted फिल्म की शूटिंग कर रहा था उस दोरान प्रभु देवा मुझे डान्स सिखा रहे थे और उस दोरान जानवी कपूर अपने पिता बॉनी कपूर के साथ वहाँ पर खड़ी मेरा डान्स देख रहे थी जब प्रभु देवा मुझे डान्स सिखा रहे थे उस दोरान जानवी कपूर भी उस डान्स टेप को फॉलो कर रहे थी और जब हमारी नजर जानवी पर पड़ी तो मुझसे पहले भी वह डान्स टेप सीख गई और वह खड़ी डान्स भी कर रहे थी और इस तरह जानवी कपूर को देखकर मैं और प्रभुदेवा तो पूरी तरह से चौक गए थे फिर सल्मान खान बोले कि ये बात मैंने जानवी कपूर की मा श्रीदेवी को भी बताई थी तब श्रीदेवी ने सलमान को बताया था कि जानवी बैली डांस अच्छा कर लेती है जिसके बाद सलमान के कहने पर जानवी कपूर ने स्टेज पर चिकनी चमेली सौंग पर जबदस बैली डांस भी किया जो सलमान को काफी अच्छा लगा हाली में रिलीजोई जानवी कपूर की फिल्म एक रियल स्टोरी पर बेस्ट है जिसमें जानवी माइनस डिग्री सेल्सियस के एक फ्रिज में फर्स जाती है और किस तरह बचकर बाहर निकलती है उस बारे में कहानी बताती है तो दोस्तों आपका क्या कहना है इस खबर पर कमेंड में जरूर बताएं